दोस्तों, इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे एक पत्नी के द्वारा चार सौ अट्ठानवे का केस अपने पति पर डाला गया, लेकिन वो चार सौ अट्ठानवे का केस उसी पत्नी पर भारी पड़ गया। नमस्कार दोस्तों, Legal Gurukul में मैं advocate piyush mittal आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, जहां मिलती है आपको सही legal नॉलेज और सही legal advice. दोस्तों, आज मैं आपके साथ ऑनरेबल supreme court की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट डिस्कस करूंगा, जो कि 498A यानी कि क्रुएल्टी और डाइवोर्स केस से रिलेटेड है। दोस्तों, इस केस में ऑनरेबल supreme court ने यह बिल्कुल क्लियर कर दिया कि यदि पत्नी अपने पति पर झूठा 498A का मुकदमा करती है, जिस कारण पति को सालों साल कोर्ट के चक्कर लगाने पड़ते हैं, पति को बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, पति और उसके परिवार वालों की जिंदगी खराब हो जाती है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी क्रुएल्टी है जो कि पत्नी के द्वारा पति पर की जाती है। ये केस, ये जजमेंट ऐसी पत्नियों के लिए सबक है जो अपने पति और उसके परिवार वालों पर झूठा 498 का मुकदमा करती हैं, झूठे आरोप लगाती हैं, झूठे फैक्ट्स, झूठे एविडेंसेस क्रिएट करती हैं और उसके बेसिस पर पति और ससुराल वालों को अरेस्ट करवाती हैं, 498 के केस में कोर्ट के चक्कर लगवाती हैं। ऐसी सभी पत्नियों को सबक मिलेगा कि वे झूठे केस दायर ना करें। दोस्तों, वीडियो को आपने अंत तक जरूर देखना है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट है रिगार्डिंग 498A and divorce. यदि आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा करके ऑल का बटन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। इन केस आपकी कोई legal समस्या है, Legal क्वेरी है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। यदि आप मुझसे अर्जेंटली बात करना चाहते हैं, कनेक्ट करना चाहते हैं, तो आप Callme4 App का इस्तेमाल कर सकते हैं या ईमेल से भी मुझसे वन टू वन सेशन की अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो चलिए वापस अपने टॉपिक के ऊपर चलते हैं और डिस्कस करते हैं ऑनरेबल supreme court के जजमेंट के बारे में, जिसमें कि एक पत्नी के द्वारा 498 का केस अपने पति और ससुराल वालों पर डाला गया, लेकिन वो 498A का केस उसी पत्नी पर भारी पड़ गया। दोस्तों, इस केस में पति पत्नी की मैरिज सन 2005 में होती है। दोनों 18 महीने तक एक दूसरे के साथ रहते हैं और सन 2007 में दोनों एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं। इसके बाद पत्नी अपने पति और ससुराल वालों पर 498A का केस कर देती है।
दूसरी तरफ पति पत्नी से तलाक लेने के लिए डाइवोर्स का केस फाइल कर देता है। तलाक का केस पति दो ग्राउंड्स के ऊपर फाइल करता है, एक था क्रुएल्टी और दूसरा था पत्नी की अनसाउंडनेस ऑफ माइंड। दोनों केस यानी कि चार सौ अट्ठानवे का केस जो कि पत्नी के द्वारा फाइल किया गया था और डाइवोर्स का केस जो कि पति के द्वारा फाइल किया गया था, दोनों साथ साथ पैरेलल चलते हैं। इसके बाद कोर्ट के द्वारा पति के डाइवोर्स केस को डिसमिस कर दिया जाता है, ये कह करके कि पति डाइवोर्स केस में पत्नी की क्रुएल्टी या अनसाउंडनेस ऑफ माइंड को साबित नहीं कर पाया। दोस्तों, पति के द्वारा डाइवोर्स केस के ऑर्डर को high court में फर्दर चैलेंज किया जाता है। जिस दौरान high court में डाइवोर्स केस की अपील चल रही थी, उस दौरान लोअर कोर्ट में पत्नी के द्वारा फाइल किए गए चार सौ अट्ठानवे ए के केस में पति और उसके परिवार वालों को अक्विट कर दिया जाता है, यानी कि बरी कर दिया जाता है। जैसे ही पति चार सौ अट्ठानवे के केस में बरी होता है, यानी कि पत्नी का चार सौ अट्ठानवे ए खारिज किया जाता है, उसके बाद पति उस जजमेंट की कॉपी को high court में सबमिट करता है और ये बहस करता है कि वो चार सौ अट्ठानवे के केस में बरी हो चुका है, जिससे ये प्रूव होता है, साबित होता है कि उसने किसी भी तरह की क्रुएल्टी या डाउरी हरेसमेंट अपनी पत्नी के साथ नहीं करी थी, बल्कि पत्नी के द्वारा उसे चार सौ अट्ठानवे के केस में झूठा फंसाया गया था। आखिरी में पति का केवल इतना ही कहना था कि पत्नी का चार सौ अट्ठानवे का केस डिसमिस हो चुका है, जिसमें वो बरी हो चुका है, और उस बेसिस पर उसकी डाइवोर्स की अपील को एक्सेप्ट किया जाए और उसे डाइवोर्स ग्रांट किया जाए। लेकिन दोस्तों, high court पति की बातों से बिल्कुल भी सहमत नहीं था। high court के द्वारा पति की डाइवोर्स अपील को डिसमिस कर दिया गया, यानी कि लोअर कोर्ट के ऑर्डर को बरकरार रखा गया और पति को डाइवोर्स ग्रांट नहीं किया गया। लेकिन पति ने यहीं पर हार नहीं मानी, क्योंकि वो चार सौ अट्ठानवे के केस में बरी हो चुका था। दस साल तक पत्नी के द्वारा एक झूठे केस में उसे फंसाया गया था, उसे कोर्ट के चक्कर काटने पड़े थे और अल्टीमेटली चार सौ अट्ठानवे के केस में पति बरी हुआ। ऐसे में पति high court के ऑर्डर को फर्दर supreme court में चैलेंज करता है। Supreme Court केस के सभी फैक्ट्स एविडेंसेस को स्टडी करता है, दोनों पार्टीज की बहस को भी सुनता है। इस केस में ऑनरेबल Supreme Court का कहना था कि यदि एक पत्नी चार सौ अट्ठानवे के केस में अपने पति और उसके परिवार वालों को झूठा फंसाती है, जिसके चलते पति और उसके परिवार वालों को दस बारह साल तक चार सौ अट्ठानवे के केस को झेलना पड़ता है, कोर्ट के चक्कर काटने पड़ते हैं, जिसमें कि अल्टीमेटली वो बरी हो जाते हैं, आरोप झूठे साबित हो जाते हैं, तो ये एक पत्नी के द्वारा अपने पति पर बहुत बड़ी क्रुएल्टी है, अत्याचार है। इससे बड़ी क्रुएल्टी पति के ऊपर नहीं हो सकती, ऐसा Supreme Court का कहना था। दोस्तों, ऑनरेबल Supreme Court पति की बातों से सहमत था, ऐसे में Supreme Court के द्वारा high court के ऑर्डर को सेट असाइड किया गया और पति की फेवर में डिसीजन दिया गया, यानी कि Supreme Court के द्वारा पति की डाइवोर्स अपील को अलाउ कर दिया गया और पति को क्रुएल्टी के ग्राउंड्स पर डाइवोर्स ग्रांट कर दिया गया। दोस्तों, इस केस, इस जजमेंट से बिल्कुल क्लियर हो जाता है कि यदि एक पत्नी अपने पति पर झूठा चार सौ अट्ठानवे का केस करती है, झूठे आरोप लगाती है, झूठे एविडेंसेस क्रिएट करती है, जिसके चलते पति को सालों साल चार सौ अट्ठानवे के केस भुगतना पड़ता है, चक्कर काटने पड़ते हैं, उसकी जिंदगी बर्बाद हो जाती है और अल्टीमेटली चार सौ अट्ठानवे के केस में पति को बरी कर दिया जाता है, तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ी क्रुएल्टी है जिसके बेसिस पर पति कोर्ट में रिलीफ ले सकता है। दोस्तों, इस केस, इस जजमेंट के बारे में आपके क्या विचार हैं जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आपकी कोई legal समस्या है, legal क्वेरी है, तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं। दोस्तों, इस जजमेंट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर के आप इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और अपने केस के फैक्ट्स के अनुसार इसे यूज भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। अगली बारी मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।